तो आज मेरे पास में रखी हुई थी एक किलो की गोभी। जब मैं इस गोभी को काट रही थी तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इसका क्या बनाऊँ, अब मैं सब्ज़ी बनाऊँ या फिर मैं पराठे बनाऊँ। सो मैंने, मुझे डिसाइड ही करने में बहुत दिक्कत हो रही थी तो मैंने सोचा चलो आज इसकी मैं गोभी के पराठे ही बना देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक किलो गोभी ले ली है और उसको अच्छे से पानी में बॉईल कर लिया। अब पानी में बॉईल करने से क्या होता है, उसके अंदर की जितनी भी गंदगी होती है और अगर कीड़े हों तो वो भी निकल जाते हैं और गोभी बहुत ही साफ़ सुथरी हो जाती है, एकदम सफ़ेद सफ़ेद। और यहाँ आप देख सकते हैं मैंने एकदम उबलते पानी में उसको डाल के दो मिनट उसको उबाला था और बस उसे फिर निकाल के ठंडे पानी में मैंने डाल दिया था। ठंडे पानी में डालने से ये होता है कि गोभी ज़्यादा गलती नहीं है और अच्छे से साफ़ भी हो जाती है। और आप देख सकते हैं एकदम गोभी चमक रही है एकदम वाइट कलर की। और मैंने इसको ऐसे जार में डाल के हाथ से ही इसको ग्रेट कर लिया था। ऐसे में बहुत इजीली बहुत आसान तरीके से हो जाता है। और ऐसे चॉप्ड कर लिया था मैंने गोभी का और बहुत अच्छे से हो भी गया था। और जब मैं चॉप्ड कर रही थी तो यहाँ मेरी बेटी आ गई थी क्योंकि उसकी आवाज़ से वो देखने आई थी कि मम्मी क्या कर रही है। तो मैंने बोला, ले थोड़ा देर तू भी कर ले। उसको भी बहुत इंजॉयमेंट हो रहा था। आप देख सकते हो उसके चेहरे की स्माइल <laughs> कितनी अच्छी है। तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी और इतनी देर में मेरा यहाँ चॉप्ड भी हो गया था। देख सकते हैं कितना बारीक अच्छे तरीके से हो जाता है। सो ऐसे चॉप्ड करने के बाद में मैंने उससे सोचा चलो अब छौंक लेते हैं। तो उस क्योंकि अब इसमें बहुत पानी था। तो मैंने एक तेल में थोड़ा सा हींग डाला और उसके बाद में मैंने जीरा डाल दिया। उसके बाद कटी हुई हरी मिर्च डाल के ये ग्रेट किया हुआ गोभी डाल दिया। अभी इस गोभी में बहुत सारा पानी है, इसलिए हमें हाई फ्लेम में इसको पाँच मिनट चलाना है और चलाते ही रहना है, जिससे इसका पानी सारा सूख जाएगा और गोभी हमारी एकदम गलेगी भी नहीं। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे मसाला। मसाले में मैंने दो चम्मच भर के धनिया पाउडर डाल दिया है, लाल मिर्च पाउडर, नमक और लास्ट में मैंने इसमें सब्ज़ी का मसाला डाला है। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं। मैंने सब्ज़ी का मसाला डाला है और अच्छे तरीके से इसे भूना है ताकि सारे मसाले अच्छे से भून जाए। और उसके बाद भर के मैंने इसमें धनिया डाल दिया। धनिया डाल के बस मैंने दो मिनट चलाया है इसको और ये बहुत अच्छे तरीके से मसाला बन के हमारा रेडी हो गया। उसके बाद में मैं आ गई थी यहाँ पे डो लेने के लिए और डो के लिए मैंने आटा जब गूंदा तो थोड़ा सा गीला ही गूंदते हैं क्योंकि पराठे फिर इससे फटते नहीं हैं। अगर हम अब टाइट आटा लगाएँगे तो पराठे फट के बाहर आ जाएँगे। तो आप देख सकते हैं मेरा आटा यहाँ कितना ढीला है और बस मैं आ गई थी उस डो बनाने के लिए और अब उसको मैं थोड़ा सा बेलूँगी ताकि उसको अच्छी जगह मिल जाए पराठे भरने के लिए। और फिर मैं इसमें अच्छे से गोभी का जो मसाला हमने तैयार किया है, इसे अच्छे से भर देंगे।
और बस उसे बहुत अच्छे तरीके से बेल देंगे। तो आप देख सकते हैं मेरा मसाला अभी भी गर्म है और मैंने अच्छे से उसमें मसाला भर दिया है। इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है। गोभी का पराठा खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो बस अब मैं इसे अच्छे तरीके से बेलूँगी और आप इसे घुमा घुमा के धीरे धीरे हाथों से बेलेंगे तो पराठा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। और आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से बेल रही हूँ। बहुत ही आराम से रोटी की तरह हमें इसे बिल्कुल भी ज़ोर नहीं देना है। और सूखा आटा मैं इस तरीके से ऊपर डालती हूँ, अगर मुझे ज़रूरत लगती है तो, वरना मेरा ऐसे ही बिल जाता है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी यहाँ पे पराठा फटा नहीं है और बहुत अच्छे तरीके से पतले पतले पराठे बिल के तैयार हो गए हैं। बस अब बारी है इसको अच्छे तरीके से सेकने के लिए। तवे पे मैंने थोड़ा सा तेल डाला है ताकि हमारा पराठा तवे पे चिपक ना जाए, क्योंकि ये बहुत पतले पतले पराठे हैं इसके लिए। और ये मैंने यहाँ पे डाला, बस इसे मैं बहुत अच्छे तरीके से सेक लूँगी। अगर आप गरम गरम ही पराठा सर्व कर रहे हैं तो अच्छे करारे करारे सेकिएगा। और अगर थोड़ी देर बाद खाते हैं तो पराठे सॉफ्ट हो जाते हैं और वो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बहुत मुलायम सॉफ्ट एकदम। आप इसे घी से सेकिए या फिर तेल से सेकिए या फिर बटर से सेकिए, ये तीनों में बहुत अच्छे से जाता है। मैंने यहाँ तेल लगाया है। और इसी तरह मैंने सारे पराठे यहाँ पे सेक लिए थे और मेरे पराठे बहुत ही जल्दी और झटपट बन गए थे। अगर आप भी इसी मेथड से बनाएंगे तो आपके भी पराठे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे, बहुत ज़्यादा अच्छे बन के तैयार हो जाएंगे। और यहाँ पे मेरा पूरा पराठा रेडी हो चुका है। मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, मेरा एक भी पराठा फटा नहीं है, फट के बाहर आया नहीं है। सारे पराठे बहुत ही ज़्यादा अच्छे बन के रेडी हुए हैं। और ये रहा मेरा आज का लंच, बहुत ही टेस्टी गोभी के पराठे, दही एंड अचार। आप भी अपने घर में ऐसे टेस्टी पराठे बनाएं और एंजॉय करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।